Hello everyone, this is Mujeeb और welcome back to the Treasure of Knowledge. तो आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम सीखेंगे passive voice. जस्ट स्टूडेंट्स, आज मैं आपको सिर्फ एक ही वीडियो में सभी passive voice सिखाने वाला हूं। बस वीडियो के स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले जानते हैं कि active voice क्या होता है और passive voice क्या होता है। बच्चों, active voice वो होता है जिसमें सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट होता है और सब्जेक्ट के ऊपर पूरा सेंटेंस डिपेंड करता है। Passive voice में ऑब्जेक्ट इंपॉर्टेंट होता है और ऑब्जेक्ट के ऊपर पूरा सेंटेंस डिपेंड करता है। यानी कि कोई बात को हम बोलते हैं तो उसमें अगर हम सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस देते हैं तो एक्टिव कहलाता है, अगर हम पैसिव को इंपॉर्टेंस देते हैं तो पैसिव कहलाता है। Active voice यानी कि हमारे सभी टेंसेस, जस्ट टेंसेस का नाम ही active voice है, टेंस को ही active voice कहा जाता है। हमारे एग्जाम्स में जो क्वेश्चन आते हैं active voice से passive voice चेंज करवाए जाते हैं। 90% एक्टिव से पैसिव ही बनवाए जाते हैं। कुछ कंडीशंस में passive voice देकर आपसे एक्टिव भी बनवा लिया जाता है, ऐसा भी कभी कभार हो जाता है, लेकिन 90% एक्टिव से पैसिव ही बनवाए जाते हैं। अब मैं आपको इनके रूल सिखाता हूं, बहुत ही शॉर्ट ट्रिक में आपको बताता हूं, जिससे कि इजीली तरीके से किसी भी एक्टिव को आप passive voice में चेंज करना सीख जाएंगे। ठीक है, देखो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं एक कॉमन स्ट्रक्चर। क्योंकि हमारा टेंस होता है तो उसमें कॉमन स्ट्रक्चर होता है। क्या होता है? सब्जेक्ट आता है हमारे टेंस में, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आती है, देन मेन वर्ब आती है। कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं, कुछ टेंस ऐसे हैं जिसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं भी आती है, लेकिन सब्जेक्ट हम यूज करते हैं, देन हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद हम मेन वर्ब, मेन वर्ब का तो यूज करते ही करते हैं, देन हम ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। ये हमारा एक कॉमन स्ट्रक्चर होता है टेंस का, यानी कि active voice का। क्या क्या है देखिए, सब्जेक्ट है, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती, मेन वर्ब आती ही आती है, और इसके बाद ऑब्जेक्ट। ये हमारा active voice का एक कॉमन स्ट्रक्चर होता है। अब passive voice का कॉमन स्ट्रक्चर क्या है, आइए जानते हैं passive voice के कॉमन स्ट्रक्चर के बारे में। तो बच्चों, passive voice की स्टार्टिंग हमें करना होती है ऑब्जेक्ट से। सबसे पहले हमें ऑब्जेक्ट को रख देना है। ऑब्जेक्ट यहां भी है, उसको हमें स्टार्टिंग में रख देना है। अब कहां मिलेगा? एक्टिव के लास्ट में बैठा होगा। तो उस ऑब्जेक्ट को भैया बिठा, उठा के स्टार्टिंग में बिठा देना। भैया ऑब्जेक्ट भाई आइए और स्टार्टिंग में बैठ जाइए आप, आपकी प्लेस अब स्टार्टिंग में है, अब आप पीछे नहीं, अब आप बैक बेंचर्स नहीं है, अब आप फ्रंट पे आइए। तो जो ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट को आपको स्टार्टिंग में बिठा देना है। ठीक है, इसके बाद हमें लगाना है हेल्पिंग वर्ब। बच्चों, passive voice में हेल्पिंग वर्ब आती ही आती है, बिना हेल्पिंग वर्ब के passive voice नहीं बनाया जाता है। Active voice में हेल्पिंग वर्ब कहीं कहीं नहीं आती है, लेकिन passive voice without helping verbs के नहीं बनाए जाते हैं। तो हमें सबसे पहले ऑब्जेक्ट को पुट करना है, उसके बाद हमें हेल्पिंग वर्ब को रख देना है। अब हेल्पिंग वर्ब कौन सी यूज होगी ये मैं आपको अभी आगे रूल में बताऊंगा। बस इतना याद रखिए कि ऑब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब आएगी। अब इसके बाद वर्ब आएगी। अब वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी बच्चों? वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। तो passive voice में वी थ्री आपको सभी में लगाना है। देखो टेंस में बदल जाती है, कहीं वी वन लगती है, कहीं वी टू लगती है, कहीं I N G लगती है, कहीं वी थ्री लगती है, बट passive voice आपके लिए बहुत ज्यादा ईजी है। तो passive voice में तो हमें सभी में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना है।
मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना है, ठीक है। तो हमारा स्ट्रक्चर क्या बन रहा है, कॉमन स्ट्रक्चर। स्टार्टिंग में हम ऑब्जेक्ट को लिख रहे हैं, इसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब का यूज कर रहे हैं, देन हम मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा रहे हैं, इसके बाद हमें बाय का यूज करना है और बाय का यूज करके फिर हमें सब्जेक्ट लिखना है, लेकिन उसको उसकी ऑब्जेक्टिव फॉर्म में चेंज करके। कहीं कहीं टू भी लग जाता है, वो भी मैं आपको आगे यहाँ पे सिखाऊंगा, लेकिन इतना याद रखिए कि 90% बाय का यूज होता है, बाय के बाद हमें सब्जेक्ट का यूज करना है, ठीक है, और सब्जेक्ट को भी उसकी ऑब्जेक्टिव फॉर्म में चेंज करना है। कॉमन स्ट्रक्चर क्या बना Passive Voice का, object, helping verb, main verb की थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाय, देन हमने सब्जेक्ट का यूज करा। कहीं कहीं अगर अदर वर्ड आते हैं तो अदर वर्ड को आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद लिख देना है, ठीक है, अदर वर्ड अगर आते हैं। अब सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में कैसे चेंज करते हैं, देखो जैसे कि आई अगर सब्जेक्ट है तो इसका ऑब्जेक्ट होगा मी, आई का मी, यू का यू हो जाएगा, वी का ऑब्जेक्ट होता है अस, दे का ऑब्जेक्ट देम, ही का ऑब्जेक्ट हिम, शी का ऑब्जेक्ट हर होगा, इट का ऑब्जेक्ट इट होगा, और किसी नाउन है तो उस नाउन का ऑब्जेक्ट नाउन होता है, ठीक है। तो इनको आप याद रखिएगा, आई का मी, यू का यू, वी का अस, दे का देम, ही का हिम, शी का हर, इट का इट, और नाउन का ऑब्जेक्ट नाउन होता है, ठीक है। अब जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं प्रेजेंट Indefinite Tense से। सबसे पहले हम प्रेजेंट Indefinite Tense के एक्टिव को पैसिव में चेंज करना सीखते हैं। अब देखो प्रेजेंट Indefinite Tense होता है तो उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट आता है, मेन वर्ब आती है, उसमें एस, ई एस या आई एस आता है और ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है। ये हमारा एक्टिव का स्ट्रक्चर है। अब जल्दी से इसका पैसिव का स्ट्रक्चर देखते हैं कि पैसिव में हम चेंज करने के लिए क्या यूज करेंगे। देखो पैसिव में मैंने आपको भी बताया हमें ऑब्जेक्ट को स्टार्टिंग में यूज करना है, ऑब्जेक्ट हमने लगा दिया। अब यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब कौन सी यूज की जाएगी आपको मैं बताता हूँ। हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे इज एम आर यूज की जाएगी। जी बच्चों, is M R helping verb हमें यहाँ पे यूज कर लेना है। ऑब्जेक्ट, इसके बाद इज एम आर का हमें यहाँ पे यूज करना है। अब ये जो इज एम आर है तो ऑब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो हेल्पिंग वर्ब इज आएगी, ऑब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो हेल्पिंग वर्ब आर आएगा, ऑब्जेक्ट में अगर आई है तो हेल्पिंग वर्ब एम आएगी। ये डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट के ऊपर। ऑब्जेक्ट को देखकर हमें हेल्पिंग वर्ब का सिलेक्शन करना है। बस इतना याद रखिए कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में एक्टिव है तो पैसिव की helping verb is M R होगी। Object is M R, then verb की थर्ड फॉर्म अभी मैंने आपको बताया, देन बाय और सब्जेक्ट, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया ना स्ट्रक्चर, दोनों ही के स्ट्रक्चर आपने देख लिए। चलिए अब इसके कुछ एग्जांपल देखते हैं। जैसे कि she sings a song, she sings a song, Hindi में बिल्कुल नहीं जाना है आपको, बस आपको इसको एक्टिव को पैसिव में चेंज करना है। देखो she sings a song, she subject है, सिंग वर्ब है और आ सॉन्ग को पूरे को ऑब्जेक्ट को मानेंगे हम, आर्टिकल भी है उसको भी हम ऑब्जेक्ट में लेके चलेंगे। अब आपको समझ में आ गया है कि सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, वर्ब क्या है। इसको पैसिव में चेंज करते हैं तो स्टार्टिंग में हम ऑब्जेक्ट को लेकर आएंगे, क्या लिखेंगे, आ सॉन्ग, ठीक है, आ सॉन्ग। अब आ सॉन्ग सिंगुलर है तो इसके साथ हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगी, इज का यूज किया जाएगा, तो आ सॉन्ग इज, और बच्चों सिंग्स की थर्ड फॉर्म क्या होगी, sung. A song is sung by, और शी को चेंज कर देंगे हर से, तो क्या बना, a song is sung by her, a song is sung by her, ये बन गया हमारा क्या, Passive Voice. चलिए एक एग्जांपल और देखते हैं। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल है they pluck the flowers, They pluck the flowers, ठीक है। इसको पैसिव में चेंज करते हैं, क्या है ऑब्जेक्ट? द फ्लावर्स। तो स्टार्टिंग में लिखेंगे द फ्लावर्स। अब ये प्लूरल है तो हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे are. The flowers are, pluck की third form plucked by them, देखिए क्या हो जाएगा, them. The flowers are plucked by them. इस तरीके से हमने इसको एक्टिव को पैसिव में चेंज कर दिया। स्टूडेंट्स, अगर हमारा एक्टिव निगेटिव है तो passive voice भी निगेटिव ही बनता है। चलिए इसको भी देखते हैं। देखो एक्टिव अगर निगेटिव होगा तो क्या होगा, एक्टिव में सब्जेक्ट होगा, उसके बाद helping verb do does then not, verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट होगा। तो पैसिव का स्ट्रक्चर क्या होगा, object is am are, then इसके बाद नॉट लगेगा। तो इज एम आर के बाद हमें यहाँ पे अब नोट लगा देना है, क्योंकि एक्टिव निगेटिव है तो पैसिव भी हमारा निगेटिव होगा। Object is am are not, then verb की थर्ड फॉर्म बाय और सब्जेक्ट। चलिए इसका एग्जांपल देखते हैं। She does not sing a song, she does not sing a song. इसको पैसिव में बनाते हैं, कैसे बनेगा, अ सॉन्ग इज, अब इसके बाद नॉट लगाएंगे, a song is not sung by her, a song is, इसके बाद नॉट लगेगा, not sung by her. They do not pluck the flowers, एक पैसिव बनाते हैं, the flowers are not plucked by them, the flowers are not plucked by them, ये बन गया पैसिव, ठीक है। अब बात करते हैं इंटेरोगेटिव की। तो बच्चों अगर एक्टिव इंटेरोगेटिव है तो पैसिव भी हमारा इंटेरोगेटिव होगा। तो स्ट्रक्चर क्या होगा, स्टार्टिंग में do does, then subject, then V one, object और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ठीक है। पैसिव में क्या होगा, पैसिव में स्टार्टिंग में हम लिखेंगे इज एम आर, इसके बाद लगाएंगे ऑब्जेक्ट, देन वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय और सब्जेक्ट, ठीक है, यही हम करेंगे। बस स्टार्टिंग में हेल्पिंग वर्ब को रख देंगे, passive voice में भी यही करेंगे। इज एम आर को अब आपको स्टार्टिंग में यूज करना है, ऑब्जेक्ट को इसके बाद यूज करना है, देन वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय और सब्जेक्ट, लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ठीक है। एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि does she sing a song, does she sing a song बनाते हैं इसको passive voice में। तो पहले हम क्या लिखेंगे, इज अ सॉन्ग, इज पहले आएगा, इसके बाद ऑब्जेक्ट जाएगा a song is a song, then verb की third form sung by her, is a song sung by her. Do they pluck the flowers, so do they pluck the flowers को पैसिव में चेंज करेंगे तो पहले क्या आएगा, helping verb are the flowers plucked by them, are the flowers plucked by them, ये हमारा पैसिव बना, ठीक है। मैंने आपको अफर्मेटिव, निगेटिव, इंटरोगेटिव तीनों के आपको एक्टिव के पैसिव बनाना सिखा दिए। अब, अब बात करते हैं पास्ट के बारे में कि बच्चों अगर पास्ट इंडेफिनिट का एक्टिव है तो उसको पैसिव में कैसे चेंज करना है, ठीक है। देखिए पास्ट इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर क्या होता है, स्टार्टिंग में सब्जेक्ट आता है, देन वी टू आती है और ऑब्जेक्ट आता है। ये स्ट्रक्चर होगा ना, सब्जेक्ट आएगा, वी टू आएगी और ऑब्जेक्ट आएगा। पैसिव में क्या करेंगे, पहले हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट। अब इतना याद रखना है कि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब हमें पास्ट में पास्ट कंटिन्यूस वाले यूज करना है जो कि वाज वर होती है। अब यहाँ पे हमें वाज वर का यूज करना है, ठीक है। Object then was were then verb की थर्ड फॉर्म बाय और सब्जेक्ट, ठीक है। ये बन जाएगा हमारा passive voice का स्ट्रक्चर, ठीक है। बस हेल्पिंग वर्ब चेंज हो रही है। अगर आपने कॉमन स्ट्रक्चर को अच्छे तरीके से समझ लिया है तो अब इतना तो आपको पता चल गया होगा कि सिर्फ हेल्पिंग वर्ब को ही हमें चेंज करना पड़ रहा है, ठीक है। चलिए एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि शी सेंग अ सॉन्ग। अब अपने सिंग की सेकंड फॉर्म लिखी sang, she sang a song, ये हमारा एक्टिव पास्ट इंडेफिनिट में है। इसको पैसिव में चेंज करते हैं तो स्टार्टिंग में वही ऑब्जेक्ट को लेकर आएंगे तो अ सॉन्ग, अ सॉन्ग के बाद अब क्या लगाएंगे? अ सॉन्ग प्लूरल नहीं है, सिंगुलर है, तो हमें हेल्पिंग वर्ब वाज का यूज करना होगा, तो हेल्पिंग वर्ब वाज लगाएंगे। अ सॉन्ग वाज, इसके बाद वर्ब की third form sung by her. A song was sung by her, ये हमारा पैसिव बना। आपको समझ आया ना कैसे बना? स्टार्टिंग में ऑब्जेक्ट लिखा अ सॉन्ग, अब वाज क्यों लगाया? क्योंकि ऑब्जेक्ट सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ वाज का यूज किया जाता है। अ सॉन्ग वाज, वर्ब की third form sung by her, ठीक है। एक एग्जांपल और देखते हैं, they plucked the flowers, they plucked the flower. अब यहाँ पे we to है, प्लक्ड, ऑब्जेक्ट लिखेंगे द फ्लावर्स, अब हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगी? प्लूरल वाली लगेगी were. The flowers were plucked by them, the flowers were plucked by them, ठीक है। इसके निगेटिव इंटरोगेटिव में वही करेंगे जो मैंने आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट में बताया था, तो आपको वैसे ही निगेटिव में इंटरोगेटिव में यूज करना है। नॉट का यूज आपको वाज वर के बाद करना है और इंटरोगेटिव में वाज वर को स्टार्टिंग में पुट करना है, ठीक है। अब बात करते हैं फ्यूचर के बारे में कि अगर एक्टिव हमारा फ्यूचर में है तो उसको पैसिव में कैसे चेंज करेंगे। बच्चों फ्यूचर इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर होता है subject plus will shall plus V one plus object. Passive में क्या करेंगे? ऑब्जेक्ट प्लस विल बी या shall be, then V three by और सब्जेक्ट। ये हम कंटिन्यूज वाली हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे। देखो तीनों ही में हम कंटिन्यूज वाली हेल्पिंग वर्ब यूज कर रहे हैं, present indefinite, past indefinite, future indefinite. इसके बाद जो कंटिन्यूज वाली हेल्पिंग वर्ब होती है उसको हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। चलिए एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि she will write a letter, she will write a letter. तो पैसिव कैसे बनेगा? पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे अ लेटर, इसके बाद विल बी, यहाँ पे तो सभी के साथ आपको विल बी लगाना है। A letter will be written by her, a letter will be written by her, ठीक है। एग्जांपल और देखते हैं, they will pluck the flowers, they will pluck the flowers, तो क्या बनेगा? The flowers will be plucked by them, the flowers will be plucked by them. तो यहाँ पे आपको विल बी का यूज करना है और शैल बी का यूज करना है, ठीक है। नेगेटिव आप लोग बना लोगे, विल नॉट बी या शैल नॉट बी हो जाएगा। अब आते हैं कंटिन्यूस के। तो बच्चों अगर प्रेजेंट कंटिन्यूस में हमारा एक्टिव है तो इसका पैसिव कैसे बनाया जाएगा, ठीक है। प्रेजेंट कंटिन्यूस का अगर एक्टिव होता है तो स्ट्रक्चर क्या होगा? Subject plus is am are plus V one I N G plus object. यही स्ट्रक्चर होता है। सब्जेक्ट स्टार्टिंग में आता है, देन इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आती है is am are, then verb में आईएनजी फॉर्म का यूज किया जाता है और लास्ट में ऑब्जेक्ट आता है। तो बच्चों पैसिव में क्या करेंगे? देखो पैसिव में हम स्टार्टिंग वही से करते आ रहे हैं, ऑब्जेक्ट को स्टार्टिंग में लेके आ रहे हैं, तो हम क्या लिखेंगे? ऑब्जेक्ट, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब वही लिखेंगे is am are, object plus is am are. अब एक बात याद रखना है, यहाँ पे हमें बीइंग बढ़ा देना है, बस बीइंग बढ़ेगा बच्चों। Object is am are plus being, then verb की थर्ड फॉर्म बाय और सब्जेक्ट। याद रखिएगा यहाँ पे बीइंग को आपको बढ़ाना है हेल्पिंग वर्ब के बाद। एग्जाम्पल देखते हैं, she is singing a song, she is singing a song, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का एक्टिव है। पैसिव में चेंज करेंगे, पहले ऑब्जेक्ट को उठा के सामने बिठा दो स्टार्टिंग में, a song helping verb is, इसके बाद क्या लगाएंगे? बीइंग लगाएंगे ना। A song is being sung by her.
A song is being sung by her, ये बन गया हमारा Passive Voice. ठीक है, एक एग्जांपल और देखते हैं, they are plucking the flowers, they are plucking the flowers बनाते हैं पैसिव, ऑब्जेक्ट लिखेंगे पहले, द फ्लावर्स आर, अब क्या लगाएँगे, being, the flowers are being plucked by them, the flowers are being plucked by them. ठीक है, इसका भी नेगेटिव इंटरोगेटिव वैसे ही बन जाएगा जो मैंने आपको स्टार्टिंग में सिखाया था, हेल्पिंग वर्ब के बाद आपको नोट लगाना है। ठीक है, जैसे कि she is not singing a song, तो a song is not being sung by her, ये हो जाएगा, a song is not being sung by her, इस तरह से। अब बात करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस की। बच्चों पास्ट कंटिन्यूअस में अगर एक्टिव है तो पैसिव भी पास्ट कंटिन्यूअस में ही बनेगा। तो पास्ट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर क्या होता है, स्टार्टिंग में subject, then was were, V one I N G और ऑब्जेक्ट। पैसिव में object plus was were plus being plus V three plus by plus subject. Example देखते हैं, she was singing a song, she was singing a song. Passive बनाते हैं तो पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे अ सॉन्ग वाज, इसके बाद being, a song was being sung by her, a song was being sung by her, ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा पैसिव। एक और देखते हैं, they were plucking the flowers. Passive बनाते हैं तो पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे the flowers were being plucked by them, the flowers were being plucked by them. बच्चों फ्यूचर कंटिन्यूअस का पैसिव नहीं बनाया जाता है, point to be noted, future continuous का पैसिव नहीं बनाया जाता है, इसको नो चेंज कर दीजिएगा। अब बात करते हैं हम परफेक्ट की। बच्चों अगर एक्टिव हमारा परफेक्ट में है तो पैसिव भी परफेक्ट में बनेगा। तो प्रेजेंट परफेक्ट को सबसे पहले सीखते हैं। तो प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, स्टार्टिंग में स्ट्रक्चर हमारा एक्टिव का सब्जेक्ट होगा, उस सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब हैज हैव आएगी, देन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी और ऑब्जेक्ट आएगा। तो इसको पैसिव में कैसे चेंज करेंगे, देखो पैसिव में चेंज करने के लिए पहले हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट। सबसे पहला काम तो हमें यही करना है कि उस ऑब्जेक्ट को स्टार्टिंग में लिख देना है। बस ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पे लिख देंगे, ऑब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे हैज बीन हैव बीन, यानी कि इसके बाद वाली जो हेल्पिंग वर्ब है, परफेक्ट कंटिन्यूअस वाली जो हेल्पिंग वर्ब है उसको स्टार्टिंग में लिख देंगे। तो ऑब्जेक्ट प्लस हैज बीन या हैव बीन, देन वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय और सब्जेक्ट। एग्जांपल देखते हैं, she has sung a song, she has sung a song. इसको बनाते हैं पैसे में कैसे बनेगा, अ सॉन्ग, अब अ सॉन्ग सिंगुलर ऑब्जेक्ट है तो हेल्पिंग में लगाएँगे has been, a song has been sung by her, a song has been sung by her. Example और देखते हैं, they have plucked the flowers, they have plucked the flowers. तो कैसे बनेगा, द फ्लावर्स, अब ये प्लूरल ऑब्जेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब लगेगी have been, the flowers have been plucked by them, the flowers have been plucked by them. Negative बनाएँगे तो बस आपको हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाना है, हैज नॉट बीन या हैव नॉट बीन का आपको यूज करना है। पास्ट परफेक्ट का स्ट्रक्चर देखते हैं। पास्ट परफेक्ट का एक्टिव का स्ट्रक्चर होता है subject plus had plus V three plus object. Passive में क्या बनाएँगे, पहले object plus had been plus V three plus by और प्लस सब्जेक्ट। ठीक है, सबसे ज्यादा इजी क्योंकि हेल्पिंग वर्ब सेम है, मेन वर्ब सेम है, हेड एक्टिव और पैसिव दोनों में कॉमन रहेगी, वी थ्री दोनों में कॉमन रहेगी। एग्जांपल देखते हैं, she had sung a song, passive बना लेते हैं, a song had been sung by her. पहले object a song had been sung by her. They had plucked the flowers, the flowers had been plucked by them. ठीक है, ये इसका पैसिव।
फ्यूचर परफेक्ट को देखते हैं। फ्यूचर परफेक्ट स्ट्रक्चर क्या होगा? Subject plus will have, shall have plus V three plus object. Passive object, अब इसके बाद will have been, shall have been, then V three by और subject. Example, she will have sung a song, she will have sung a song. Passive में चेंज करेंगे, कैसे बनेगा? पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे a song will have been, अब हेल्पिंग वर्ब लगेगी यहाँ पे will have been, तो a song will have been sung by her, a song will have been sung by her. Okay, they will have plucked the flowers, they will have plucked the flowers, the flowers will have been plucked by them, the flowers will have been plucked by them. ये हमारा बन जाएगा फ्यूचर परफेक्ट टर्म। तो बच्चों ये हमारे टेंस बेस्ड एक्टिव थे जिनको हमने Passive Voice में बनाना सीख लिया। बहुत ही इजी ट्रिक से मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से एक्टिव को आपको Passive Voice में चेंज करना है। कॉमन स्ट्रक्चर मैंने आपको सिखा दिया है, सभी का आपको बता दिया है कि अगर टेंस से रिलेटेड कोई भी एक्टिव आपके एग्जाम में आता है तो इजीली तरीके से आप उसको Passive Voice में चेंज कर पाएंगे अगर आप ये कॉमन स्ट्रक्चर याद रखते हैं। जो ट्रिक मैंने आपको बताई है उस ट्रिक को फॉलो कीजिएगा, यानी कि ऑब्जेक्ट को पहले लिखिएगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब। अब हेल्पिंग वर्ब कब कहां कौन सी लगना है ये मैंने आपको अभी सिखा दी है, अभी मैंने आपको बता दिया है। देन वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना है, देन बाय लगाना है, देन आपको सब्जेक्ट का यूज करना है, ठीक है। अब इसके अलावा देखिए मॉडल के Passive Voice के बारे में बात करते हैं। अगर एक्टिव हमारा मॉडल आ जाए, यानी कि can, could, should, may, might, must आता है, तो उसको पैसिव में क्या करना है। देखो मॉडल का अगर एक्टिव होता है तो स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट आता है, देन मॉडल आता है, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और ऑब्जेक्ट आता है, यानी subject, modal, V one, object. Passive में क्या करना होता है, देखो पहले हम लिखते हैं ऑब्जेक्ट, इसके बाद वही मॉडल को लिखते हैं जो एक्टिव में आता है, देन बी लिखते हैं, बी, बी ई बी को बढ़ा देते हैं, देन वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय और सब्जेक्ट। ये कॉमन स्ट्रक्चर होता है। जैसे कि she can play cricket, she can play cricket, तो पैसिव में चेंज करेंगे तो cricket can be played by her, cricket can be played by her. You should teach English, you should teach English, तो इंग्लिश पहले object, English should be taught by you, English should be taught by you. इस तरह से हम एक्टिव को पैसिव में चेंज कर सकते हैं अगर मॉडल से हमारा क्वेश्चन आया है। देन हमारे इंपरेटिव सेंटेंस के भी क्वेश्चन आते हैं। इंपरेटिव सेंटेंस जो कि वर्ब से स्टार्ट होते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट होते हैं, जिनमें या तो ऑर्डर होता है या रिक्वेस्ट होती है या फिर कोई एडवाइस होती है। ऑर्डर, रिक्वेस्ट, एडवाइस अगर दी जाती है किसी सेंटेंस में, वो हमारे इंपरेटिव सेंटेंस कहलाते हैं। अब देखिए उसके लिए एक बहुत इजी ट्रिक मैं आपको बताता हूं। अगर एक्टिव में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाए, स्टार्टिंग हमारी वी वन से हो, तो पैसिव में करना क्या है, आपको लेट से पैसिव में बनाना है। बहुत इजी ट्रिक है। स्टार्टिंग में आपको लेट का यूज करना है, एल ई टी लेट, देन आपको ऑब्जेक्ट लिखना है, इसके बाद बी ई बी लिखना है, देन आपको वी थ्री का यूज करना है। बस वी थ्री पे आपको पैसिव को एंड कर देना है। लेट से स्टार्टिंग करेंगे, एल ई टी लेट लगाएंगे, देन ऑब्जेक्ट, इसके बाद बी, देन वी थ्री, बस, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि डू इट, डू एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, डू इट, तो पहले हम लिखेंगे लेट, इसके बाद ऑब्जेक्ट इट, बी, डू की थर्ड फॉर्म, डन।
Let it be done, let it be done. Okay, open the door कैसे बनेगा? Let the door be open. पहले लिखेंगे let the door be open. Okay, write a letter, write write a letter, तो पैसिव कैसे बनेगा? Let a letter be written, let a letter be written. तो इस तरीके से लेट का यूज करके इजीली तरीके से आप एक्टिव को पैसिव में बना सकते हैं। ओके स्टूडेंट, तो इस तरह से मैंने आपको एक ही वीडियो में सभी Passive Voice सिखा दिए। आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन active voice का आता है तो आप इजीली तरीके से Passive Voice में उसको चेंज कर पाएंगे। इसके लिए आपको प्रैक्टिस करना होगी। आपके पास जो क्वेश्चन पेपर है, उन क्वेश्चन पेपर से आप एक्टिव वाले क्वेश्चन को पिक कीजिएगा, जिनको पैसिव में चेंज करना है तो उनको Passive Voice में चेंज करके देखिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा, because practice makes a man perfect. अब आपको क्वेश्चंस लगाना है, उनकी प्रैक्टिस करना है, आपसे बन जाएंगे, इस बात की गारंटी मैं आपको देता हूं। अगर आपने ये हमारी शॉर्ट ट्रिक को सीख लिया है, इसको समझ लिया है, कंसेप्ट आपने क्लियर कर लिया है, तो इजीली तरीके से किसी भी एक्टिव को आप Passive Voice में चेंज कर पाएंगे। और Passive Voice के लिए प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोड कर दिए गए हैं, जिससे कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ग्रामर की हम वीडियोस लाते रहते हैं, आपके लिए प्रैक्टिस सेट हम लगा रहे हैं, आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, जिससे कि आप उनकी प्रैक्टिस करते रहिए और सीखते रहिए। आई होप स्टूडेंट ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो से आपको अगर थोड़ा बहुत भी सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दिल से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा। और यदि चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा सो दैट आपको आने वाली नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर मिलते रहेंगे। Thanks for watching.